नमस्कार वन इंडिया हिंदी के खास कारिक्रम रण बाकुरे में आपका स्वागत है भारतिय सेना आप दुश्मनों पर करेगी वज्र बात चीन और पाकिस्तान ने की कोई हरकर तो बरपेगा के है क्योंकि भारतिय सेना के पास दुश्मनों का नाश करने के लिए आ गया है वज्र जी हाँ, हम बात कर रहे हैं के नाइन वज्र टैंक की भारतिय सेना के प्रमुक जनरल मनोच मुकंद नर्वने ने गुजरात में के नाइन वज्र का सौवा टैंक रिसीव किया मेकिन इंडिया के तहट बने इस टैंक से भारतिय थल सेना की ताकत कई गुना बढ़ जाएगी वो फोर्स टीर के बाद ये पहला मौका है जब भारतिय सेना के आर्टिलरी डिवीजन में इतने बड़े इस्तर पर गंस की एंट्री हुई है के नाइन वजर को मैदानी और रेगिस्तानी इलाकों में इस्तमाल किया जाएगा भारत इनहीं पाकिस्तान से सटी अपनी पश्मी सीमा पर तैनात करेगा इस टैंक की खासियत ये है कि 18 किलोमीटर से लेकर 100 किलोमीटर दूर तक गोला डाग सकता है ये गोला एक बार निकल गया तो दुश्मनों की मौत की खबर पक्की है ये दुश्मनों पर वजर पात कर देता है के नाइन वजर टैंक भारत में बनाय गया है ऐसे 100 टैंक्स का ओडर 4500 करोड रुपे में दिया गया था जो अब बनकर पूरे हो चुके हैं इसका 80% हिस्सा स्वादिशी है इस टैंक के 13000 कलपुर्जे भारतिय कंपनी ने भारतिय परिस्थती को देखकर बनाया है इसे बनाने में 1000 से जादा इंडरस्ट्रियल पार्टनर यानि की MSME शामिल है इसमें 1500 तो सिर्फ गुजरात की कंपनीया है इन टैंकों को L&T साउथ कोरिया की हानवा टेक विन के साथ मिलकर बना रही है रक्षव शेशग्यों के नुसार सूरत के हचीरा के L&T प्लांट में तैयार की गई के 9 वज टैंक काफी एडवांस है इसे टैंक सेल्फ प्रॉपेल्ड होवर क्राफ्ट गन कहते हैं इसमें कई ऐसी खास्यते हैं जिसके चलते ये वोफोर्स टैंक को भी पीछे छोड़ सकती है वोफोर्स टैंक जहां एक्शन में आने से पूर्व पीछे जाती है वहीं के 9 वज टैंक स्वचालित है के 9 वजर में MRSI मोड में गोले को रखने की शमता है जिसे मल्टिपल राउंड्स मल्टी नेशनल इफेक्ट्स भी कहा जाता है MRVI मोड में के 9 वजर केवल 15 सेकिंड के भीतर तीन गोले दाब सकता है इस टैंक का भारतिय सेना में शामिल होने के बाद मेकिन इंडिया और आत्म निर्बर भारत जैसे सरकार की योजना को भी काफी बल मिला है और अब भारतिय सेना की हत्यारों के लिए विदेश से निर्भरता तेजी से कम हो रही है क्योंकि अब वजर भीम अर्जुन और होविज़र जैसे घातक तोप का निर्माण भारत अपने ही देश में कर रहा है फिल्हाल इस वीडियो में इतना ही नमस्कार